हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं nfc की जो स्टिपेंडरी ट्रेनिंग कैटेगरी सेकेंड, जो कि फिटर ट्रेड वालों के लिए। यहाँ पे हम इस वीडियो में सिलेबस एंड Exam Pattern पूरी डिटेल से जानेंगे, कैसे कैसे आपका एग्जाम होगा, सिलेबस क्या क्या रहेगा, आपको कहाँ कहाँ से कौन कौन सी चीज़ें पढ़ के जाना है और सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, ये सभी डिटेल से जानेंगे। तो वीडियो को अंत तक बने रहेगा और चैनल पे पहली बार होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा कि nfc की तरफ से आने वाली सभी रिक्रूटमेंट के बारे में, सभी नोटिफिकेशन के बारे में आपको पता चले। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे, यहाँ पे जो सिलेक्शन प्रोसेस है, उसके बाद हम बात करेंगे सिलेबस और Exam Pattern के बारे में। तो देखिए सबसे पहले आपका स्टेज फर्स्ट होगा, ठीक है। Stage first preliminary screening test होगा, जिसमें आप लोगों को 50 क्वेश्चन दिया जाएगा और इन 50 क्वेश्चन में स्टेज फर्स्ट के लिए 50 क्वेश्चन में जो मैथमेटिक्स से 20 क्वेश्चन रहेंगे, साइंस से 20 क्वेश्चन रहेंगे और जनरल अवेयरनेस से 10 क्वेश्चन रहेंगे। चलिए मैं इन सबको एक एक डिटेल से बताऊंगा कि मैथमेटिक्स आपको कौन कौन से चैप्टर पढ़ने हैं, साइंस के कौन कौन से चैप्टर पढ़ने हैं और जनरल अवेयरनेस के कौन कौन से चैप्टर पढ़ने हैं, जो कि आपका nfc में आएगा। और दूसरी बात यहाँ ध्यान रखना है, जो आपका स्टेज फर्स्ट प्री एग्जाम होगा, इसमें आप लोग का जो एक आंसर सही करेंगे तो 3 मार्क मिलेगा और एक गलत आंसर करने पे आपको एक अंक काट लिया जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे टेस्ट जो है आपका सिंगल मल्टीपल सेशन में होगा, आपको मल्टीपल ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन मिलेंगे जो कि बहुविकल्पीय रहेंगे, 4 ऑप्शन होंगे, एक उसमें सही होगा। अब यहाँ देखिए ये जो प्री टेस्ट होगा स्टेज फर्स्ट, ये सिर्फ क्वालिफाइंग मार्क है। यदि आप एससी हैं या ओबीसी हैं तो आपको 30% से अधिक लाना होगा स्टेज फर्स्ट में। और यदि आप एसटी एससी के अलावा यदि जनरल और एसटी से हैं तो आपको 40% से एबव लाना होगा। यदि आपका 30% से कम है एससी ओबीसी में और 40% से कम है जनरल और एसटी में, तो आप स्टेज फर्स्ट के लिए स्क्रीन आउट हो जाएंगे यदि कम है तो। स्क्रीन आउट का मतलब होता है आपको बाहर निकाल दिया जाएगा, स्क्रीन इन कर दिया जाएगा। देखिए यहाँ पे स्क्रीन इन लिखा है, यानी कि स्क्रीन इन का मतलब आपका स्टेज फर्स्ट क्वालिफाई कर चुके हैं। आपका यहाँ पे एक चीज और ध्यान रखना है, स्टेज फर्स्ट जो होगा ये सिर्फ क्वालिफाइंग मार्क है, यहाँ पे आपका मेरिट इससे नहीं बनेगा। मेरिट आपको, चलिए ये भी मैं बता दूंगा मेरिट आपका किससे बनेगा। उसके बाद आपका प्री एग्जाम होगा stage, stage first. Stage first के बाद आपका क्वालिफाई कर लेंगे स्टेज फर्स्ट, उसके बाद आपका स्टेज टू का एग्जाम होगा, एडवांस टेस्ट, ठीक है। स्टेज टू कौन सा टेस्ट है? एडवांस टेस्ट है। इसमें आपका जो क्वेश्चन आएगा स्टेज फर्स्ट में स्क्रीनिंग कैंडिडेट जो हो जाएंगे, देखिए all candidate screen in stage first will be allowed to undertake an advance test. तो जो कैंडिडेट स्क्रीन इन होंगे वही कैंडिडेट एडवांस टेस्ट दे पाएंगे। यदि स्क्रीन आउट हो रहे हैं तो आप स्टेज टू एग्जाम नहीं दे पाएंगे।
फिर यहाँ पे देखिए एडवांस टेस्ट में भी आपका 50 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएगा, जिसके लिए आपको दो घंटे मिलेंगे, और प्री एग्जाम के लिए 50 क्वेश्चन के एक घंटे और एडवांस टेस्ट जो होगा उसमें दो घंटे आपको मिला जाए मिल जाएगा, ये याद रखिएगा। दूसरा यहाँ पे भी सेम वैसे ही है, यदि आप एक क्वेश्चन सही कर रहे हैं तो तीन मार्क मिलेगा और एक गलत कर रहे हैं तो एक मार्क काट लिया जाएगा। एडवांस टेस्ट जो होगा आपका, वो आपका एडवांस टेस्ट जो होगा, यदि आप फीटर ट्रेड से हैं तो ये फीटर ट्रेड में चलिए मैं आपको बता दूंगा कौन कौन से चैप्टर से पढ़ के जाना है, ये भी डिटेल से मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ। वीडियो को स्किप मत करिएगा, सारी चीज़ें हम इस वीडियो में आपको क्लियर कर देंगे, exam pattern, syllabus, selection process से रिलेटेड। तो देखिए जो एडवांस टेस्ट होगा स्टेज टू, ये आपके रिस्पेक्टिव ट्रेड से आएगा, यानी कि फीटर ट्रेड से आपका एग्जाम होगा। और इसमें भी जो कैंडिडेट एस सी ओबीसी से बिलोंग करते हैं ट्वेंटी परसेंट मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए स्टेज टू के लिए, जो कि यदि इसका कैंडिडेट का ट्वेंटी परसेंट से कम मार्क होता है एस सी ओबीसी वाले के लिए, अदर कैंडिडेट स्कोरिंग जो होगा तीस परसेंट से कम होता है स्टेज टू के लिए, तो उनको भी स्क्रीन आउट कर दिया जाएगा। ठीक है, तो आपको स्टेज टू में भी एस सी ओबीसी से हैं तो बीस परसेंट से अधिक मार्क लाना होगा, और अदर कैंडिडेट हैं जैसे कि जनरल और E W S S T category से तो तीस परसेंट से अधिक मार्क लाना होगा, तो ही आप एलिजिबल होंगे स्क्रीन थर्ड के लिए, जो कि स्टेज थर्ड होगा। वो आपका देखिए क्या होगा, stage third physical standard test होगा, फॉलो बाय स्किल टेस्ट, इस उसके बाद ही आपका स्किल टेस्ट होगा। तो फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट में आपका क्या होगा, तो जो कैंडिडेट मेरिट लिस्ट प्रिपेयर की जाएगी, देखिए यहाँ पे लिखा है based on merit list prepared after stage two, तो स्टेज टू के बाद मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा, जो भी कैंडिडेट का नाम रहेगा उसमें वो शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा, वही कैंडिडेट यहाँ पे physical standard test as per table A above दिया गया है वो दिखा देंगे। हम बता देंगे फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट आपका कैसे होगा। जैसे ही यदि आप स्टेज टू क्वालिफाई कर ले रहे हैं तो फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा, उसके बाद आप स्टेज थ्री यानी कि स्किल टेस्ट में दे पाएंगे। तो चलिए मैं यहाँ पे आप लोगों को दिखा दूं कि फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट में आपका क्या होगा। उससे पहले कुछ और बातें कर ले रहे हैं, चलिए मैं दिखाई दे रहा हूं पहले फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट में क्या क्या चेकअप होगा आपका। तो स्टेज टू के तुरंत बाद, स्टेज टू स्टेज टू के तुरंत बाद आपका फिजिकल स्टैंडर्ड चेक होगा, जो कि आपका सबसे पहले हाइट चेक होगा। हाइट मिनिमम आपका यदि आप मेल कैंडिडेट हैं तो एक सौ बावन सेंटीमीटर होना चाहिए और फीमेल कैंडिडेट हैं तो अड़तालीस, एक सौ अड़तालीस सेंटीमीटर होना चाहिए। वेट आपका हाइट के हिसाब से आ, वेट आपका हाइट के हिसाब से 18.5 से कम नहीं होना चाहिए और 25 से अधिक भी नहीं होना चाहिए। इसके बीच में रहेगा आपका रेंज वेट के रेशियो के हिसाब से, आपका लंबाई के हिसाब से, तो आपका सही होगा। कलर देखिए यहाँ पे विजन चेक किया जाएगा, जो कि नाइट और कलर ब्लाइंडनेस नहीं होना चाहिए, वर्णांधता नहीं होनी चाहिए। और जो डिस्टेंस डिवीजन होगा सिक्सटीन बाई एटीन और इससे बेहतर होगा, विदाउट वियरिंग ग्लास, यानी कि बिना ग्लास को पहनकर, एनी अदर एड, बिना किसी एड के। और करेक्टेबल सिक्स बाई सिक्स होना चाहिए। नियर विजन में एन एट होना चाहिए without wearing glass any other aid. Correctable two N six होना चाहिए। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे विजन के लिए those who है prefer ear drum need not apply, जो ईयर ड्रम यूज करते हैं उनको अप्लाई नहीं करना चाहिए। However the candidate who had perforated ear drum earlier got rectified by surgery are eligible to apply. यदि आप ईयर ड्रम पहले यूज करते थे और अपना ऑपरेशन करवाने के बाद, सर्जरी करवाने के बाद सही हो गया है आपका, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये था फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट जो होगा। इसके बाद आपका स्किल टेस्ट होगा ना। स्टेज टू के बाद क्या होगा, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा। अब उसके बाद स्किल टेस्ट होगा। चलिए बताऊं स्किल टेस्ट में आपका क्या होगा। फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होने के बाद आपका स्किल टेस्ट होगा। Candidate clearing the physical standard test will be allow appear for stage three skill test, यानी कि आप फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट पास कर ले जाएंगे तो आप स्टेज थ्री देंगे जो कि स्किल टेस्ट होगा। और ये स्किल टेस्ट के लिए स्टेज टू जो क्वालिफाई करेंगे कैंडिडेट, उनको चार से पांच गुना ही कैंडिडेट को बुलाया जाएगा, इससे अधिक नहीं। ठीक है, जितनी सीट है सीट से चार से पांच गुना कैंडिडेट को लिया जाएगा लास्ट स्टेज के लिए, स्किल टेस्ट के लिए। अब स्किल टेस्ट में देखिए आपका क्या होगा। Stage three skill test test is only to ascertain ascertain the skill of the candidate in the relevant trade and the test will be conduct on go no go basis. ठीक है, तो यहाँ पे आपका स्किल टेस्ट चेक किया जाएगा जो कि आपके रिलेवेंट ट्रेड से होगा। वो भी कैसे कंडक्ट किया जाएगा, go and no go basis के आधार पे किया जाएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे ध्यान रखना है, candidate clearing clearing the skill test will be shortlisted and empanelled in the order of merit basis on the marks secured in stage two. ठीक है, तो फाइनली आपका स्किल टेस्ट हो जाएगा स्टेज टू होने के बाद। तो आपका मेरिट लिस्ट जो बनेगा, यहाँ पे मुख्य रूप से ध्यान देना है, जो मेरिट लिस्ट बनेगा स्टेज टू में जो आप मार्क्स सिक्योर किए रहेंगे, जो स्टेज टू में मार्क्स सिक्योर किए रहेंगे उसी के हिसाब से आपका फाइनल मेरिट बनेगा जो कि सिलेक्शन के लिए है। तो आपको स्टेज टू काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करना है और आपको सब में ही अच्छा परफॉर्मेंस करना है। चलिए, अच्छा परफॉर्मेंस करने के लिए आपको ध्यान देना होगा सिलेबस। तो हम सिलेबस की भी बता दे रहे हैं आपको।
आपका स्टेज फर्स्ट यानी कि प्रिलिमिनरी जो Screening टेस्ट होगा, इसमें मैथमेटिक्स के जो 20 क्वेश्चन आएंगे इन्हीं चैप्टर से आएंगे। देख लीजिए कौन कौन से चैप्टर हैं। पहला जो चैप्टर है एवरेज। एवरेज आपको अच्छे से तैयार कर लेना चाहिए मैथमेटिक्स में। नंबर सिस्टम एंड सिंप्लीफिकेशन, उसके बाद probability, speed, time and distance जो कि ट्रेन और बोट और स्ट्रीम पे हो आधारित। उसके बाद mensuration, trigonometry, geometry, simple and compound interest पढ़ लेना है, रेशियो एंड प्रोपोर्शन पार्टनरशिप पढ़ लेना है, परसेंटेज पढ़ लेना है, एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन एंड इनइक्वलिटीज ये पढ़ लेना है। मैथमेटिक्स में प्रॉफिट लॉस पढ़ लेना है, number series, speed, distance and time पढ़ लेना है, time and work, HCF LCM, time and work, pipe and cistern, उसका mixture alligation, data interpretation, number system. ये मैथमेटिक्स में 20 क्वेश्चन इन्हीं चैप्टर से आएंगे, तो सबको तैयार कर लीजिएगा। दूसरा जो पोर्शन है आपका साइंस का क्वेश्चन, जिसमें आपको 20 क्वेश्चन यहाँ से भी देखने को मिलेंगे। तो जो मुख्य टॉपिक है जैसे कि nutrition and health, dual nature of matter and radiations, electrostatics, electromagnetics, induction and alternating current, heat thermodynamic, metal and non metal, the motion of system of particle and rigid body, magnetic effect of current and magnetism, law of motion, computer science, atomic nucleus, solid and semiconductor device, physical world and measurement, ये पढ़ लेना है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव पढ़ लीजिएगा। उसके बाद organic chemistry, mechanic of solid and fluids, kinetic current event, work energy and power, physiology human disease, human disease, optics, food, principle of communication, ये आपके साइंस से क्वेश्चन बनेंगे यहाँ से। उसके बाद लास्ट है जनरल अवेयरनेस। तो जनरल अवेयरनेस देखिए, artist, Indian cultures, important dates, work organisation, geography of India, countries and capitals, famous places, music and literatures, scientific observation, international issues, musical instrument, famous place in India, economic issue in India, national and current international affair, national dance, tribes, about India and its neighbour countries, handicrafts, national news, political science, ये आपको तैयार कर लेना है। जो कि स्टेज फर्स्ट का मैंने फुल सिलेबस आपको बता दिया। अब चलिए स्टेज टू के लिए आपको तैयारी कैसे करना है ये भी देख लीजिए। स्टेज टू जो कि एडवांस टेस्ट होगा, फिटर ट्रेड से ही आपका क्वेश्चन आएगा। तो जो मुख्य चैप्टर हैं जहां से आपके क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं वो मैं आपको यहाँ डिस्कस कर दे रहा हूँ। पहला जो है ट्रेड इंट्रोडक्शन, यानी कि फिटर ट्रेड की इंट्रोडक्शन वगैरह देख लीजिएगा अच्छे से, एंड सेफ्टी प्रिकॉशन इसके एमसीक्यू को देख लीजिएगा। उसके बाद दूसरा जो है मेजरमेंट एंड मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट देख लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद तीसरा जो है कॉमन हैंड्स टूल, उसके बाद marking and marking tool, properties of metals, drilling machines, forging, heat treatment, sheet metal works, solder, Lathe, fastener, files, gauge and template, surface finishing, bearing, welding, drilling, reaming, screw thread, grinding, interchangeability, metal scraping, precision measuring instrument, plant maintenance, assembly and related technique, case hardening, solder and soldering and brazing, jigs and fixtures, pipe fitting, fire, conservation of finish surf surface, जो कि एडवांस टू के होंगे। तो ये जो एडवांस टू होगा ये भी पचास मार्क का होगा, तो इन सबको अच्छे से पढ़ लीजिएगा क्योंकि आपका सिलेक्शन और मेरिट लिस्ट स्टेज टू से ही बनेगा। तो ये ध्यान रखिएगा, स्टेज टू में आपको अच्छा परफॉर्मेंस करना है। स्टेज फर्स्ट सिर्फ क्वालिफाइंग मार्क है, बस, बस आपको क्वालिफाइंग करना है, तो आप स्टेज टू में आ जाएंगे। स्टेज टू में जो आप नंबर लाएंगे वही आपका सिलेक्शन दिलाएगा, ठीक है। Physical eligible, physical standard test के बाद आपका स्किल टेस्ट होने के बाद इसी से मेरिट बनेगा, इसी का नंबर आपको जुड़ेगा। चलिए, तो आपको एडवांस टेस्ट में ही और भी जो चैप्टर है, non ferrous metals, elements, power transmission, lubrication and coolings, industrial engineering, installation, overhauling and maintenance of machine, installation and foundation of device, जो कि एडवांस टू का ही पार्ट है। मैंने यहाँ पे डिस्कस किया एडवांस टू, ये सारी चीज़ें। फिर ये इन चैप्टर को आप ध्यानपूर्वक और इसके एमसीक्यू को पढ़ लीजिएगा, जो कि कॉम्पिटेटिव एग्जाम के होगा। यहाँ पे फिटर के मैं एमसीक्यू का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जहाँ से आप अमेजन से परचेज कर सकते हैं, मंगवा सकते हैं, जिसमें आपके फिटर के सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे जो कि इंपॉर्टेंट है और सारे चैप्टर वाइज। अगला जो आप लोगों का स्टेज थ्री होगा, तो मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर दिया, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा, उसके बाद आपका स्किल टेस्ट होगा। स्किल टेस्ट में आपको रिलीवेंट ट्रेड से ही आएगा, कंडक्ट होगा, ठीक है। तो मैंने इसमें आपको संपूर्ण जानकारी दे दिया जो कि आपको फिटर ट्रेड से स्टिपेंडरी कैटेगरी सेकेंड के लिए यहाँ पे एग्जाम सिलेबस पैटर्न जो है, एग्जाम का पैटर्न है या सिलेक्शन प्रोसेस है, सारी मैंने वीडियो में डिस्कस कर दिया। यदि इसके अलावा कोई क्वेरी रह रही है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, या आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके मुझे मैसेज करके डायरेक्टली पूछ सकते हैं, ठीक है। और एक खास बात दोस्तों, आप पहली बार चैनल पे होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा कि nfc के तरफ से आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys, bye bye, take care.